Hello students, अरे वाह गुरुजी की तरफ से आज हम फिर आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं जिसका नाम है topic cash flow statement. Twelfth accounts का बहुत फेवरेट टॉपिक है, बच्चों को इसका जो फॉर्मेट है काफी बड़ा लगता है, लेकिन आज मैं आपको काफी इजी तरीके से सिखाऊंगा कि कैश फ्लो स्टेटमेंट को हम किस तरह से याद कर सकते हैं। सबसे पहली बात, कैश का मतलब है cash and cash equivalents. Cash and cash equivalents मतलब कैश और कैश जैसी ही चीजें, मतलब जो बहुत आसानी से कैश में कन्वर्ट की जा सकती हैं, उसमें cash, bank, marketable securities, short term investments, ये आपको करंट इन्वेस्टमेंट्स की करंट इन्वेस्टमेंट्स की हेडिंग में दी होती है। जब आप बैलेंस शीट देखेंगे ना, करंट एसेट्स, उसमें करंट इन्वेस्टमेंट्स होती है और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट होता है। उसमें जो चेंजेस आ रहे हैं, फ्लो का मतलब है चेंजेस, मतलब इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, तो उसमें जो फ्लो हो रहा है उसके लिए जो स्टेटमेंट बनाई जाती है उसको हम कैश फ्लो स्टेटमेंट बोलते हैं। बात आई समझ में? कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स मतलब cash, bank, marketable security, short term investment, तीन महीने से कम वाली, उसमें जो फ्लो हो रहा है, उसमें जो फ्लो मतलब चेंजेस आ रहा है, इंक्रीज डिक्रीज हो रहा है, उसके लिए जो स्टेटमेंट बनाई जाती है। तो कैश फ्लो स्टेटमेंट का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है to control the flow of current, sorry flow of cash, flow of cash. Cash को मतलब आप कितना इजीली मूव कर सकते हैं वो आपने इसमें देखना है। तो इसमें हमने क्या सीखना है, हमारा बिजनेस हमारा बिजनेस तीन एक्टिविटीज में डिवाइडेड है। कोई भी कंपनी उसको शुरू करने के लिए क्या चाहिए? फाइनेंस चाहिए। किसी भी कंपनी को स्टार्ट करने के लिए हमारे को चाहिए फाइनेंस। तो इसलिए सबसे पहली एक्टिविटी जो होती है वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी होती है। कौन सी एक्टिविटी होती है? फाइनेंसिंग एक्टिविटी होती है। फाइनेंस कैसे मिलता है कंपनी को? Through shares, through debentures and loans. Share, debenture और लोन, आपको पता ही है लोन के बारे में। तो शेयर्स, डिबेंचर्स and loans. इन तीन चीजों से फाइनेंस मिलता है, इन तीन चीजों से कंपनी स्टार्ट होती है। ठीक है जी। अब इनफ्लो मतलब जो पैसा आता है वो आता है इशू ऑफ शेयर्स करने से, इशू ऑफ डिबेंचर से and loan taken. Loan taken मतलब आपने लोन ले लिया, पैसा आ गया। और आउटफ्लो का मतलब है जो पैसा जा रहा है, पैसा आपके पास से जा रहा है, वो होता है redemption of preference shares, redemption of debentures, repayment of loan, मतलब लोन आपने वापस कर दिया। अब इससे रिलेटेड चीजें क्या हैं? शेयर से रिलेटेड होता है डिविडेंड पेड, डिबेंचर से रिलेटेड क्या है? इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर पेड, और ये जो डिविडेंड पेड है वो दोनों तरह का, प्रपोज्ड डिविडेंड भी और इंटरिम डिविडेंड भी। ठीक है जी। Interest on loan paid, interest on debentures paid, ये सब इसके अंदर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास फाइनेंस आ गया, शेयर्स आ गया, डिबेंचर्स आ गया, लोन आ गया, हमारे पास फाइनेंस आ गया। अब उस फाइनेंस को हम इन्वेस्ट करते हैं। इन्वेस्ट करेंगे हम इन the business और इन्वेस्ट करेंगे हम आउटसाइड the business. तो वो हो जाती है हमारी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। Investing activity. तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी से जो हमारे को फाइनेंस मिला है वो हमने क्या किया, उसको इन्वेस्ट करना है। इन्वेस्ट कहां करना है? In the business and outside the business. In the business जो हम करते हैं उससे हम क्या खरीदेंगे? Fixed assets. और अगर आउटसाइड the business करेंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे? इन्वेस्टमेंट्स। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के अंदर फिक्स्ड असेट्स आती हैं और इन्वेस्टमेंट्स आती हैं। इनफ्लो, इनफ्लो का मतलब है sale of fixed assets. Inflow का मतलब है सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट्स। इनफ्लो का मतलब है इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट रिसीव्ड। और आउटफ्लो का मतलब है purchase of fixed assets and purchase of investments.
तो इस तरीके से परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट्स और परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट्स ये हमारे पास आउटफ्लो में आएगी। तो कहने का मतलब ये हुआ कि पहले हमने पैसा इकट्ठा किया, वो सारा कहां आ गया, फाइनेंसिंग एक्टिविटी में। और पैसा इकट्ठा क्या होता है, through shares, debentures and loan. और जब वो पैसा आ गया उसको हमने क्या कर दिया, इन्वेस्ट कर दिया in the business and outside the business. In the business यानी फिक्स्ड एसेट्स में, आउटसाइड the business मतलब इन्वेस्टमेंट, किसी बैंक में जमा कर दिया या कुछ और कर दिया, ठीक है। अब ये सब कुछ हो गया, यानी फिक्स्ड एसेट्स आ गई, मशीनरी आ गई, फर्नीचर आ गया, बिल्डिंग आ गया, भाई सब कुछ आ गया। अब हमने क्या करना है, उस बिजनेस को चलाना है। मैंने फर्नीचर का बिजनेस शुरू किया तो मैं फर्नीचर बनाना शुरू करूंगा, किराने का बिजनेस किया तो मैं उस तरह से शुरू करूंगा, किसी का बिजनेस हो सकता है, तो उसको हम बोलते हैं ऑपरेटिंग एक्टिविटी, मतलब मैं बिजनेस को ऑपरेट कर रहा हूं, ऑपरेटिंग एक्टिविटी। इसको बोलते हैं हम principal revenue generating activity. Principal मतलब मेन, रेवेन्यू मतलब सेल, जनरेट मतलब ऐसी एक्टिविटी जो जिस काम में हम लगे हुए हैं, जो हमारा मेन काम है, बाद में जाके यही हमारे को प्रॉफिट देगा, उससे हम क्या क्या रेवेन्यू, कितना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं वो पता लगाना है। तो इस तरह से हमारे पास तीन एक्टिविटी हो गई हैं। अब इन तीन एक्टिविटी को हम फॉर्मेट के थ्रू देखते हैं कि फॉर्मेट आखिर इसमें किस तरह से बनेगा। वैसे आप अगर आप ये याद कर लोगे ना तो आपको ऑपरेटिंग एक्टिविटी वाला याद रखना बड़ा आसान हो जाएगा। अरे वाह गुरुजी हमारा चैनल का नाम है, इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि आपको समय समय पर जितनी भी नोटिफिकेशन है वो मिलती रहे और जो भी टॉपिक्स हैं उसको हम इजीली समझ सकें, ठीक है। अब इसका जो फॉर्मेट है उसके हिसाब से देखते हैं हम। Cash flow statement for the year ending, cash flow statement for the year ending, जो भी साल होगा, इसमें आपने पर्टिकुलर्स, फर्स्ट ईयर, अमाउंट लिखेंगे इसमें रुपीज और रुपीज। आपको जो स्टार्ट करना है वो करना है cash flow from operating activity सबसे पहले लिखना है।
सबसे पहले क्या लिखना है? Cash flow from operating activity. Operating मतलब जो बिजनेस को ऑपरेट कर रहे हैं, बिजनेस को चला रहे हैं। तो इससे पहले अब मैं आपको बताऊं कि आपको क्वेश्चन में क्या दिया होगा। आपको क्वेश्चन के अंदर दो साल की बैलेंस शीट दी होगी, दो साल की बैलेंस शीट दी होगी, दो साल का आपको इसका मतलब statement of P and L दिया होगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। उसका डिफरेंस लेना है, second year minus first year. क्या लेना है? Second year minus first year. जैसे बैलेंस शीट दी हुई है आपको, इसमें आपको दिया हुआ है statement of P and L और यहाँ पे वन लाख दिया हुआ है पहले साल, मतलब दो हज़ार सोलह मान लो, दो हज़ार सत्रह में डेढ़ लाख दिया हुआ है, तो एक लाख से डेढ़ लाख हो गया, मतलब आपने पचास हजार रुपए का प्रॉफिट अर्न किया। Second year minus first year, second year minus first year करके जो प्रॉफिट आया, this profit is called net profit after tax, net profit after tax and extraordinary items. Net profit after tax तो आप समझते हैं कि मतलब इस प्रॉफिट में से टैक्स ऑलरेडी माइनस है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम का मतलब ये होता है जैसे कभी फ्लड आ गया, कोई अर्थक्वेक आ गया, तो उसका जो इंश्योरेंस कंपनी क्लेम देती है या गवर्नमेंट जो कभी कभी क्लेम देती है उसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम बोलते हैं। ये हमारा आफ्टर है, पहले हमने इसको बिफोर बनाना है। तो इसमें आपको चार चीजें ऐड करनी है, ये हम वर्किंग नोट में कर सकते हैं, ठीक है जी। मतलब आपने बैलेंस शीट में से प्रॉफिट का डिफरेंस लिया second year minus first year करके, उसको बोलते हैं net profit after tax and extraordinary item. उसमें आपने इसको क्या बनाना है, बिफोर, चार चीजें हैं। और अब देखो बहुत बढ़िया, जब आप समर वेकेशन होता है, कभी भी छुट्टियां होती हैं, तो क्या बोलते हैं स्कूल में टीचर्स को क्या बोलते हैं कि सर पिकनिक पे ले चलो, ट्रिप पे ले चलो। कहां ले चलो? ट्रिप, ट्रिप पे ले चलो, T R I P, trip. तो ये चार चीजें ऐड करनी है। टी का मतलब है टैक्स प्रोविजन सेकेंड ईयर वाला, सेकेंड ईयर वाला दो साल का दिया होगा ना, सेकेंड ईयर वाला। आर का मतलब है रिजर्व क्रिएटेड, जितना आपने रिजर्व बनाया है, बढ़ा है, अगर ये रिजर्व कम हो रहा होगा तो माइनस हो जाएगा। जैसे मान लो रिजर्व है, पहले साल पचास हजार का रिजर्व है, फिर साठ हजार का रिजर्व है, रिजर्व आपको दिया हुआ है पचास हजार और साठ हजार, तो दस हजार का इंक्रीज हो रहा है, दस हजार लिखना है। और टैक्सेशन कौन सा लेना है, सेकेंड ईयर वाला, ये वाला मतलब करंट ईयर वाला। और अगर ये रिजर्व कम हो रहा है, पचास से चालीस हो रहा है, तो इसको माइनस कर देंगे। आई का मतलब होता है इंटरिम डिविडेंड, इंटरिम डिविडेंड ये आपको एडजस्टमेंट में मिलेगा। और पी का मतलब है प्रपोज्ड डिविडेंड, ये भी सेकेंड ईयर वाला, आपको डिविडेंड भी दो साल के दिए होंगे, टैक्स भी दो साल का दिया होगा, तो सेकेंड ईयर वाला टैक्स, सेकेंड ईयर वाला डिविडेंड। तो ये चार चीजें आपने ऐड करनी है। क्या ऐड करना है? ट्रिप। चलो भाई ट्रिप पे चलो, तो ट्रिप कर दिया, तो ये क्या आ गया हमारा नेट प्रॉफिट। अब यहां से स्टार्ट करना है इस फॉर्मेट को, net profit after taxation and extraordinary item के लिए ये आपको अमाउंट यहां लिखना है। इसके बाद आपने इसमें ऐड करना है non operating and non cash item, non operating and non cash items, मतलब या तो वो बिजनेस ऑपरेशन से रिलेटेड नहीं है या वो कैश से रिलेटेड नहीं है। तो ऐसी एक्टिविटीज को आपने लिखना है जो या तो बिजनेस ऑपरेशन से रिलेटेड नहीं है या जो कैश से रिलेटेड नहीं है। अब उसका भी बहुत बढ़िया चीज है, उसके लिए कहते हैं जैसे वहां गालों पे क्या पढ़ते हैं, डिम्पल पढ़ते हैं, तो हम क्या कहते हैं, डिम्पल जी ऐड करेंगे, डिम्पल जी, डिम्पल, लेकिन without E, E for elephant, without E, dimple G. यहां पर क्या था, ट्रिप ऐड किया था हमने, अब है dimple G, D for depreciation charge, मतलब जितना डेप्रिसिएशन जितना डेप्रिसिएशन इंक्रीज हुआ है। I for interest on loan and debentures, I का मतलब interest on loan and debentures. M miscellaneous expenditures, या इसको कह सकते हो आप फिक्टिशियस असेट्स, जो एक्चुअली में हमारी असेट्स नहीं होती। For example preliminary preliminary expenses written off, share issue expenses written off, underwriting commission written off, underwriting commission written off, ठीक है जी। Deferred revenue expenditure written off, deferred revenue expenditure, मतलब जितने भी ये खर्चे हैं ये धीरे धीरे करके ड्यूरिंग the life of मतलब बिजनेस धीरे धीरे करके राइट ऑफ करने होते हैं, उनको लिखना मिसलेनियस एक्सपेंडिचर। ये वो एक्सपेंडिचर नहीं है, रेंट सैलरी वगैरह नहीं है। पी का मतलब है premium, premium on redemption of debentures and shares. L का मतलब है loss on issue of debentures, sorry loss on issue, loss on sale of asset.
कोई एसेट बेचोगे उससे लॉस होगा, loss on sale of asset. और जी का मतलब है goodwill written off, written off मतलब जितनी कम हो रही है, तो डिम्पल जी आपने ऐड कर दिया, ठीक है जी। ये सारे अमाउंट आपने यहाँ पे ऐड कर दिए। अब इसमें से लेस करना है आपने, यहाँ पे ट्रिप था, अब आपको लेस करना है non operating incomes, non operating incomes, उसमें आता है ड्रिप, ट्रिप था ना, फिर डिम्पल जी आया, उसके बाद आता है DRIP, D for dividend received, R for rent received, I for interest received, P for profit on sale of asset. ये चार चीजें आपने माइनस कर देनी है, ब्रैकेट में लिखना माइनस को, चार चीजें माइनस कर दी। सबसे पहले आपको मैंने क्या बताया, हर क्वेश्चन के अंदर बैलेंस शीट में दो साल के पी एंड एल जो दिए होंगे उनका second year minus first year करके प्रॉफिट लेना है। फिर आपको वो जो प्रॉफिट होता है उसको बोलते हैं net profit after tax and extraordinary item. अगर कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम का अमाउंट दिया वो भी एड बैक कर देंगे, ऐड कर देंगे, क्योंकि वो सॉरी पहले ऐड किया था माइनस कर देंगे। और ये चार चीजें आपने ट्रिप जो है वो क्या करना है, ऐड कर देना। तो इसको अगर आप चारों चीजों को ऐड करोगे तो हमारे पास क्या निकला आएगा, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जिससे हमारे को क्वेश्चन स्टार्ट करना है, net profit sorry net profit before tax. Net profit कई बार गलतियां हो जाती हैं जल्दबाजी में, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ जाएगा, आफ्टर टैक्स तो था ही था, बिफोर टैक्स आ गया, उसमें आपने ये डिम्पल जी ऐड कर दिया और ये ट्रिप आपने माइनस कर दिया, तो हम ये पहुंच गए यहां पर net profit before working capital. ठीक है, तो हमने कहां से स्टार्ट किया ना इसको, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्सेशन, तो ये आ गया net profit before working capital. Working capital मतलब करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी जिसको हम बोलते हैं। तो इसमें आपने ऐड करना है, मैं इसको इस तरह से बोलता हूं, लॉस ऐड करना है। लॉस कब होता है, जब हमारी करंट लायबिलिटी बढ़ जाए और करंट एसेट्स कम हो जाए। वैसे लॉस नहीं है ये, मतलब पैसे का आना जाना है, वैसे तो खैर पैसा आ रहा है या पैसा जा रहा है, लेकिन हम इसको ऐसे याद कर लेते हैं, ऐड मतलब लॉस ऐड कर रहे हैं। लॉस कब होता है, increase in current liability, decrease in current asset. वैसे तो पैसे का लेन देन है, ऐड करना है increase in current liabilities and decrease in current assets, ये आपने ऐड कर देना, ठीक है जी। लेस कर देना आपने इसका उल्टा, increase in current assets and decrease in current liability. आपको फायदा हो रहा है एक तरह से, भाई लायबिलिटी कम हो रही है, एसेट्स बढ़ रही है, पर वो मैंने बताया ना पैसे का लेन देन ही है वैसे तो खैर, ये हमने लेस कर देना है। तो ये हमारे पास आ गया इनफ्लो।
क्या आ गया? इनफ्लो। पहले नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लिया, उसमें ट्रिप ऐड किया, उसमें डिम्पल जी ऐड किया और उसमें से ड्रिप माइनस कर दिया, तो हमारे पास वर्किंग कैपिटल से पहले का अमाउंट आ गया। वर्किंग कैपिटल प्लस माइनस करी, इनफ्लो आ गया। फिर आउटफ्लो, आउटफ्लो इसमें मिलेगा payment of tax first year वाला। यहां पे हमने टैक्स कौन सा लिया था? सेकेंड ईयर वाला। अब आपको यहाँ पे फर्स्ट ईयर वाला उसको पेमेंट ऑफ टैक्स करके माइनस कर देना है। तो ये जो सेकंड कॉलम हमने बनाया है उसमें यहाँ पे हम लिखेंगे ए, इसका नाम है net cash flow from operating activity. Cash flow from operating activity हमारे पास आंसर आ गया। ये तो हो गई पहली एक्टिविटी जिसका नाम हमने क्या रखा है ए, उसका अमाउंट यहाँ पे सेकंड कॉलम में लिखा गया। ठीक है जी, एक बार आप इसको देख लो, ये मैंने गलती से यहाँ पे आफ्टर जो लिखा था बिफोर हो गया है। ठीक है जी, अब जो है सेकंड एक्टिविटी हमारे पास आती है, इसी के नीचे कंटिन्यूएशन में सेकंड एक्टिविटी हमारे को लिखनी है। एक आंसर आ गया हमारा ए वाला। अब सेकंड एक्टिविटी मैंने जो भी बताई थी आपको इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, और थर्ड वाली हमारी कौन सी एक्टिविटी है? फाइनेंसिंग। तो फर्स्ट वाली एक्टिविटी के लिए आपने क्या करना था, आपको दो साल का जो प्रॉफिट दिया हुआ है second year minus first year करके आपने पहले प्रॉफिट लिखा, उसका नाम है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, उसमें आपने क्या ऐड किया, आपने ऐड किया है trip, T R I P, उसमें फिर ऐड क्या किया आपने डिम्पल जी, फिर आपने माइनस किया क्या उसके अंदर drip, D R I P, और उसके बाद आपने ऐड किया लॉस कह लो या कुछ भी पैसे का दान प्रदान, increase in current liabilities and increase in current assets, और माइनस क्या किया आपने increase in current asset decrease in current liability, तो इनफ्लो आ गया, उसमें से आपने आउटफ्लो माइनस कर दिया, that is payment of tax first year वाला। उसके आगे चलते हैं, वही दो कॉलम और ऊपर हेडिंग डाली जाएगी cash flow from investing activity. आज जो हम कर रहे हैं ये टॉपिक हमारा फॉर्मेट से रिलेटेड है, जो इसकी सेकंड क्लास हम देंगे वो एडजस्टमेंट्स में सिखाऊंगा आपको और एक क्वेश्चन भी उसके ऊपर करेंगे। फिलहाल इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, इसका इनफ्लो जो है, जैसे मैंने अभी शुरू में आपको बताया था कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी मतलब हम बिजनेस में या बिजनेस से बाहर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। बिजनेस में इन्वेस्ट करेंगे तो किसमें इन्वेस्ट करेंगे? फिक्स्ड एसेट्स के अंदर। और बाहर इन्वेस्ट करेंगे तो कहां इन्वेस्ट करेंगे? किसी शेयर्स खरीद लिए, बैंक में पैसा जमा कर दिया, वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है। तो इसमें इनफ्लो में आपने लिखना है sale of fixed assets Sale of investments, interest on investment received, ठीक है जी, ये यहां पे आपने लिख दिया। इसमें से माइनस करना है आपने आउटफ्लो, आउटफ्लो का मतलब पैसा जा रहा है, purchase of fixed assets, purchase of investments, ये आपने माइनस करनी है। तो ये जो अमाउंट आएगा, बी अमाउंट आ गया यहाँ पे, ये आ गया हमारा net cash flow from investing activity, net answer आ गया। तीसरी एक्टिविटी हमारी cash flow from financing activity. तो जैसे मैंने अभी आपको बताया कि फाइनेंसिंग एक्टिविटी मतलब फाइनेंस इकट्ठा करना है, पैसा इकट्ठा करना है, और किसी भी कंपनी में पैसा कहां से आता है? Through shares, debentures and loan. तो इसका मतलब ये एक्टिविटी में क्या आएगा? Shares, debentures and loans. तो inflow, issue of shares, issue of debentures and loan taken, ठीक है जी। एस पी आर होगा तो एस पी आर भी आ जाएगा। आउटफ्लो मतलब पैसा जा रहा है, वो जाएगा redemption of preference shares, redemption of debentures and repayment of loan, मतलब आप लोन वापस कर रहे हो। और इनसे रिलेटेड चीजें जैसे शेयर से रिलेटेड चीज क्या होती है, डिविडेंड पेड। डिविडेंड मैं यहां पे लिख रहा हूं पहले प्रपोज डिविडेंड फर्स्ट ईयर वाला, दो साल का होता है ना, सेकेंड ईयर वाला ऊपर ऐड किया था हमने ट्रिप में, जब हम ट्रिप पे गए थे तो वहां पे ऐड किया था, और यहाँ पे फर्स्ट ईयर और interim dividend paid, interim dividend, interim dividend adjustment में होता है। और इंटरिम डिविडेंड का मतलब क्या होता है कि साल के बीच में कभी भी आपका मूड बन गया और आपने जनरल मीटिंग बुलाई और उसके अंदर डिक्लेयर कर दिया कि ठीक है हम डिविडेंड डिक्लेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो साल के बीच में जो पहले से सोचा हुआ था वो डिविडेंड कौन सा होता है, प्रपोज डिविडेंड, जो पिछले साल ही सोच लिया था कि नेक्स्ट ईयर पे करेंगे। तो इंटरिम डिविडेंड पेड हो गया और इंटरेस्ट पेड, चाहे वो लोन का इंटरेस्ट हो चाहे डिविडेंड का, ठीक है जी। ये पहले हमने चीजें ऐड करी, फिर ये सारी चीजें माइनस हो रही है, तो ये हमारा तीसरा आंसर आ गया सी। इसको बोलेंगे net cash flow from financing activity. तीन आंसर हो गए, operating, investing and financing activity, ठीक है जी। अब इन तीनों को हमने प्लस कर देना है, A plus B plus C, यहाँ पे सेकंड कॉलम में हमने तीनों को प्लस कर दिया। अब इसमें हम ऐड करेंगे opening cash and cash equivalents plus opening current investments, ओपनिंग करंट इन्वेस्टमेंट्स। तो चार चीजें हो गई, एक्चुअली में लिखी दो है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट और current investment. Cash and cash equivalent में आता है कैश और बैंक, और कैश इक्विवेलेंट के बाद है करंट इन्वेस्टमेंट, उसमें आता है short term investment and marketable security तीन महीने से कम वाली। इन दोनों की ओपनिंग बैलेंस आपको ऐड करना है यहाँ पर, और जब ओपनिंग बैलेंस ऐड कर दोगे तो ये नेट आंसर जो बचेगा इसको बोला जाता है closing, closing cash and cash equivalents plus closing current investments. तो ये आंसर अगर हमारा आ गया, क्योंकि क्लोजिंग तो क्वेश्चन में दिया होगा, और अगर ये हमारा आंसर आ जाता है तो इसका मतलब हमने इसको ठीक किया। तो दो मेन बात है बेटा, देखो वो है इसका फॉर्मेट। अगर आपने ये फॉर्मेट जो मैंने इतने सिंपल तरीके से अरे वाह गुरुजी जो हमारा चैनल है उसके हिसाब से आपको समझाया है, और न्यूटन कॉलेज की तरफ से ये चैनल स्पॉन्सर्ड है, अगर आप इस फॉर्मेट को पूरा याद कर लेते हो मतलब seventy percent of the problem is solve. उसके बाद की प्रॉब्लम रह जाती है बीस परसेंट जो एडजस्टमेंट मैं नेक्स्ट क्लास में आपको सिखाऊंगा, और दस परसेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस है। वो बहुत रेयर होता है क्योंकि बच्चों को प्रॉब्लम इसी में आती है, फॉर्मेट सामने रख लेते हैं और कोशिश करते हैं क्वेश्चन करने की, वो क्वेश्चन के अंदर गुम हो जाते हैं। तो सबसे पहले आपको मैंने क्या बताया कि हमारा बिजनेस तीन एक्टिविटी में बटा हुआ है। सबसे पहले हमारे को फाइनेंस इकट्ठा करना होता है। तो अगर आप ये याद करेंगे फाइनेंस कैसे आता है, through shares, through debentures and loan. इसलिए देखो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में यही आ रहा है, शेयर, डिबेंचर और लोन। उसके बाद जब पैसा इकट्ठा हो जाता है तो हम क्या करते हैं, उसको बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं, बिजनेस से बाहर इन्वेस्ट करते हैं, तो उसको बोलते हैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। और इन्वेस्ट कहां करते हैं, फिक्स एसेट्स में या इन्वेस्टमेंट, तो कितना आसान है। उसके बाद जितनी आइटम बच गई अब वो कहां जाएंगी, ऑपरेटिंग एक्टिविटी, मतलब हम जिस चीज का बिजनेस चला रहे हैं। तो आपको हर क्वेश्चन में दो साल का स्टेटमेंट और पी एंड एल दिया होगा, उसका second year minus first year करके प्रॉफिट आ गया। वो कैसा प्रॉफिट होगा, profit after tax and extraordinary items. Extraordinary item मतलब जैसे अर्थक्वेक या कोई फ्लड्स वगैरह आ जाता है तो इंश्योरेंस कंपनी या गवर्नमेंट अगर आपको पैसा देती है वो ऑलरेडी उसमें ऐड है तो उसको माइनस कर देना, लेस एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम। उसके बाद आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालना है, तो उसके लिए आपको ट्रिप, जो समर वेकेशन में छुट्टियों में जाते हैं ट्रिप बोलते हैं उसे, तो ट्रिप ऐड कर देना है। Trip, T R I P, T मतलब टैक्स प्रोविजन सेकेंड ईयर वाला, आर मतलब रिजर्व जितना बढ़ रहा है, कम हो रहा होगा तो माइनस, और आई से इंटरिम डिविडेंड जो साल के बीच में हमने कभी भी सोचा कि ठीक है डिविडेंड दे देते हैं, और पी मतलब प्रपोज डिविडेंड, कौन सा, सेकेंड ईयर वाला प्रपोज डिविडेंड, ठीक है जी। तो उससे हम पहुंच गए नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे। उसके बाद हमने उसमें ऐड किया डिम्पल जी, डिम्पल जी, डी मतलब डेप्रिसिएशन चार्ज जितना इंक्रीज हो रहा है, आई मतलब इंटरेस्ट, पी मतलब प्रीमियम, ठीक है, और एम मतलब मिसलेनियस एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर कौन से, जो फिक्टिशियस असेट्स वाले हैं, शेयर इशू एक्सपेंस है, प्रीलिमिनरी एक्सपेंस है, अंडरराइटिंग कमीशन है, और डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, कोई भी एक्सपेंडिचर जो असेट साइड में हमने राइट ऑफ करना होता है। उसके बाद हमारे पास एल था loss on sale of asset, और जी मतलब गुडविल रिटर्न ऑफ, जितनी गुडविल कम हो रही है।
दस से पांच, पांच हजार कम होगी। अगर बढ़ रही होगी तो वो फिर परचेज ऑफ असेट होगी। अगर वो गुडविल इंक्रीज हो रही है, दस से पचास हो रही है, चालीस हजार बढ़ रही है, तो वो परचेज ऑफ असेट हो जाएगी। वो हो गया डिम्पल जी। डिम्पल जी के बाद हमने लेस करना है DRIP, D R I P, dividend received, rent received, interest received, profit on sale of asset. तो हम कहां पहुंच गए? हम पहुंच गए नेट प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट पर। Operating profit before working capital, working capital से पहले का। वर्किंग कैपिटल में क्या आता है? Current assets, current liabilities. तो आपने एक ऐड कर देना है increase in current liability, decrease in current assets. इसको मैं लॉस की कहता हूं कि मैं कहता हूं लॉस है, वैसे पैसे का आदान प्रदान है। Increase in current liability, decrease in current assets को ऐड कर दिया। लेस किसको करना है? Increase in current assets and decrease in current liabilities. तो हम कहां पहुंच गए? इनफ्लो पर पहुंच गए। इनफ्लो के बाद हमने लेस करना है आउटफ्लो को। आउटफ्लो क्या है? Payment of tax first year वाला, फर्स्ट ईयर वाले पेमेंट ऑफ टैक्स को आपने माइनस कर दिया। तो हमारे पास ए एक्टिविटी आ गई, बी ये रही, सी ये रही, तीनों को हमने प्लस किया। तीनों को प्लस करने के बाद cash and cash equivalent, current investment question में दी होती है, वो वहां नहीं लेनी, ऊपर वर्किंग कैपिटल में ओपनिंग बैलेंस इसको आपने ऐड कर देना, और जो आंसर बचेगा वो क्लोजिंग बचेगा अगर आपने ठीक किया हुआ। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, इसको आप याद करें और थोड़ा बहुत क्वेश्चंस करने की कोशिश करें जो विदाउट एडजस्टमेंट्स है। नेक्स्ट क्लास में हम एडजस्टमेंट भी सीखेंगे और एक क्वेश्चन बहुत बढ़िया मैं कराऊंगा विद एडजस्टमेंट वाला, ताकि आपको ये फॉर्मेट भी अच्छी तरह से याद हो जाए। Bye bye. अरे वाह गुरुजी के चैनल को आप इसको जरूर लाइक करें।